नमस्कार किसान भाइयों, Khetibadi चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये हमारे धान की फ़सल में अभी हमने इसमें तीन चार दिन पहले इसमें ये कीट वगैरह लगे थे, गंदे कीट, टिड्डे वगैरह जो बालियों को लगातार ख़राब कर रहे थे। ये देख सकते हैं, जैसे ये बीच में, इन बालियों में बीच बीच में ये धब्बे आपको दिख रहे होंगे यहाँ पर। इस तरह शुरू में स्टार्टिंग में जो भी बालियाँ निकल रहे थे, सबको ये टिड्डे नुकसान पहुँचा रहे थे पूरी फ़सल को लगातार हमारी। इसकी वजह से धान में स्प्रे करना पड़ता है और जितना जल्द से जल्द हो सके हमें स्प्रे करना चाहिए, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा हमारी फ़सल को नुकसान ना पहुँचा सकें, क्योंकि अगर बालियाँ स्टार्टिंग में जो शुरू में निकलती हैं तो बहुत ज़्यादा ही इनका प्रकोप आता है और देखने को मिलता है कि जितनी बालियाँ निकलती हैं लगभग सभी बाले में, बालियों में आपको इस तरह के निशान दिखाई देंगे, काले धब्बे, और कुछ बालियाँ आपको पूरी तरह से एकदम खाली निकले दिखेंगी, सफ़ेद बालियाँ निकलती हुई दिखेंगी। उनको शुरू से ही निकलने के पहले ही पूरा ख़त्म कर दिया जाता है, जिससे कि वो बाली खाली रहती है और उसमें हमको उत्पादन में भारी मात्रा में नुकसान देखने को मिलता है। इनसे करीब करीब हमारी फ़सल को पंद्रह से बीस परसेंट का नुकसान आता है और फिर हमने इसमें स्प्रे किया है और स्प्रे के बाद अब देख सकते हैं, अब जो बालियाँ निकल रही हैं, ये देखिए यहाँ पर ये बाली निकल रही है, ये आप स्टार्टिंग से देख सकते हैं। पूरी पूर्ण रूप से एकदम एक भी दाना इसमें ख़राब नहीं दिखेगा आपको, पूरी एकदम देख सकते कहीं भी आपको एक भी धब्बे नहीं दिखाई दे रहे हैं, पूरी एकदम स्वस्थ बाली है और इसमें अब सौ परसेंट दाने भरेंगे, जिससे कि उत्पादन में हमको अच्छा देखने को मिलेगा। और अब देख सकते हैं कि अब किसी भी प्रकार का हमारे खेत में अब कोई भी कीट वगैरह नहीं है, देख सकते हैं सारे कीट वगैरह सब ख़त्म हो चुके हैं और देख सकते हैं एक भी आपको कहीं पर कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। और दवाई करने के बाद जो इसका रिज़ल्ट मिला है, इसको मैं दिखाना चाहूँगा आपको कि किस तरह जितने भी इसमें कीट वगैरह लगे थे सबका खात्मा हो चुका है। सारे एक ही स्प्रे में सारे कीट वगैरह सब साफ़ हो चुके हैं। दोस्तों, हमारे इस धान के खेत में इतना ज़्यादा ये टिड्डे और इल्लियाँ वगैरह का प्रकोप हो गया था कि आप देख सकते हैं कि इसमें इस तरह की पूरी की पूरी बालियाँ निकल रही थी। आप यहाँ पर ये बाली देख सकते हैं। हवा चल रही है दोस्तों, इसलिए देख सकते हैं ये पूरी बाली को किस तरह ख़राब किया है। ये देखिए ये देखिए दोस्तों, ये नीचे से ही इसको खाना शुरू कर दिया है और देख सकते हैं ये ऊपर तक पूरी की पूरी बाली को साफ़ कर दिया दोस्तों। ये देख सकते हैं ये इस तरह कितनी बालियों को प्रभावित किया है। देख सकते हैं इनमें दाने एक भी नहीं पड़े और पूरी बाली सफ़ेद हो चुकी है। इसका मतलब है कि इसमें अब दाने अब भरने वाले नहीं हैं, क्योंकि इनका पूरा का पूरा दूध जो बनता है इसके अंदर, जिससे चावल बनता है, उसको पूरा इसने खा लिया है। इसी तरह आप देख सकते हैं पूरे खेत में इतनी भयंकर तरीके से इसमें टिड्डे वगैरह लग गए थे कि इनका जल्द से जल्द इलाज करना ज़रूरी था, इसलिए हमने इसमें अभी कल स्प्रे किया है। और स्प्रे करने के बाद का रिज़ल्ट आप देख सकते हैं कि इसमें आपको कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी कीट और वगैरह कुछ भी नहीं दिखेगा। देख सकते हैं आप पूरे खेत में आपको दोस्तों कहीं पर भी एक भी कीट नहीं दिख रहे होंगे, ना तो इसके ऊपर आप चिड्डे भी उड़ रहे हैं, नहीं तो कल तक अभी इसमें इतने टिड्डे वगैरह उड़ रहे थे और इतने भयंकर तरीके से इसमें खा रहे थे दोस्तों। जब मैं दवाई इसमें स्प्रे कर रहा था तभी मेरे आगे आगे इतने भयंकर उड़ रहे थे इसमें। इसका बाकी आप ये रिजल्ट मैं दिखाता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पर ये ये देख सकते हैं, ये दोस्तों ये ये देख सकते हैं, ये ख़त्म होकर ये नीचे ज़मीन में आया के गिरे हैं। ये देख सकते हैं, ये ये इतनी भयंकर तरीके से ये फसल को प्रभावित करते हैं। पूरा का पूरा देख सकते हैं कि ये इतना छोटा सा जीव है, लेकिन ये पूरी फसल को बर्बाद कर देता है। और देख सकते हैं ये कई प्रकार के यहाँ पर जीव पड़े हुए हैं। ये देख सकते हैं, ये ये पता नहीं दोस्तों ये क्या है, देख सकते हैं ये ये यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये पता नहीं क्या है। ये सारे चीज़ मिलकर ये पूरी हमारे धान को फसल को बर्बाद कर रहे थे, जिसके लिए हमने दोस्तों ये देख सकते हैं, ये ये मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, ये ये इतने बड़े बड़े ये जानवर, ये देख सकते हैं दोस्तों, ये सारे ये कल हमने जब स्प्रे किया है तो इसके बाद ये देख सकते हैं इन सब का खात्मा हो चुका है। देख सकते हैं ये कम से कम ये पाँच छः वैरायटी के ये कीट थे सारे के सारे, जिनका अब खात्मा हो चुका है। और देख सकते हैं अब खेत में कहीं पर भी आपको एक भी टिड्डे वगैरह कुछ भी उड़ते हुए नहीं दिखाई दे रहे होंगे। ये देख सकते हैं, ये देखिए दोस्तों, पूरी पूरी की पूरी फसल में अब कहीं पर भी कुछ भी नहीं दिखाई देगा दोस्तों। ये पूरे खेत में अब ये सब अब ज़मीन में ये ख़त्म होकर गिर रहे हैं। ये देख सकते हैं पानी भरा हुआ है, जिसकी वजह से ये सारे कीट अभी इसमें देख सकते हैं ये मरने के बाद इसमें अब ये तर रहे हैं। लेकिन अब जो भी नुकसान ये करना था ये कर चुके हैं। देख सकते हैं ये बीच बीच में ये ये बीच बीच में देख सकते हैं कुछ दाने काले पड़ गए हैं। अब इनका तो कुछ नहीं हो सकता, बट अब जो बालियाँ इसमें निकलेंगी देख सकते हैं अभी इसमें कम से कम 10 से 15 परसेंट बीस परसेंट करीब तकरीबन बालियाँ निकल चुकी हैं। लेकिन अब जो बालियाँ इसमें निकलेंगी तो अब उसमें कीट वगैरह नहीं लगेंगे, अब सारी स्वस्थ बालियाँ निकलेंगी और सब में दाना बराबर भरेगा दोस्तों, सौ परसेंट दाना सब में भरेगा। अब शुरू में जितना नुकसान करना था कर दिया इन्होंने, पर अब यहाँ पर पूरी की पूरी स्वस्थ बालियाँ निकलेंगी। बाकी आप बालियों का साइज़ देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए बालियों का साइज़ आप देख सकते हैं, ये ये देख सकते हैं दोस्तों, ये पूरी तरह से एकदम स्वस्थ बाली है, लेकिन इसमें भी बीच बीच में एक आध जगह डंक मारा है टिड्डे ने। जहाँ जहाँ पर टिड्डों ने डंक मार दिया है दोस्तों, देख सकते हैं ये पूरे के पूरे दाने काले पड़ रहे हैं। इनमें हालाँकि अब दाना भरने वाला नहीं है, ये काले पड़ गए हैं, जिसकी वजह से ये देखने में भी हमारी धान अच्छी नहीं लगती। जब कटाई के बाद इसको सब इकट्ठा करते हैं तो बीच बीच में काले धब्बे रहते हैं। लेकिन अब देख सकते हैं यहाँ पर सभी जगह अब दोस्तों ये टिड्डे वगैरह यहाँ पर ये ख़त्म हो गए हैं और पूरा खेत अब हमारा ये पूर्ण रूप से साफ़ हो चुका है।